इस दुनिया में जितने भी प्राणी रहते हैं, बेश सभी सुख, प्रसनता, आनन्द और मस्ती की तलाश करते भी दिखाए पड़ते हैं। आदमी के हिर्दे पटल पर अंकित हैं। बेश प्रसनता, आनन्द और मस्ती इसलिए चाह रहा है, क्योंकि उसके जीवन में इन सारी चीजों का आभाव है। पित्रों अस्तित्वाद के एक महान विचारक जीन पाल सात्रे ने कहा, आपके जीवन में आपके सिवाए जब कुछ भी अदर बहुत प्रॉमिनेंट बन जाता है। जब वह आपके जीवन की प्राकृतिक ब्यवस्था को अपने हाथ ले लेता है। या आप यूं कहें कि आप कि डिस्प्ले का रिमोट कंट्रोल किसी दूसरे विक्ति के हाथ में होता है। तब आप जो चाहते हैं बैचलचित उस पर नहीं चलते उस पर वही आता है जो रिमोट होल्डर के मन में होता है। ऐसा ही कभी कभी हमारी जीवन में भी होता है। हम लोग कुछ चाहां रहे होते हैं और कर नहीं रहे होते हैं क्योंकि रिमोट कंट्रोल किसी दूसरे विक्ति के हाथ होता है जब ऐसी प्रसिती पैदा होती है तो निसंदे हैं हमारे जीवन में दुख, कष्ट, मुसीवत, कलह, परेशानिया, बिसपॉंटेडनेस, होपलेसनेस और न जाने कितने निगेटिव फॉर्म्स बन करके तयार हो जाते हैं इन सब के आने के पीछे सात्री की बात सटीक मौलूम पड़ती है दादर इस हेल तो बे आपके लिए पूरा नर्किय वातबड लेकर के ही आते हैं जैसा मैंने प्रारम म कहा अगर कोई व्यक्ति आपके जीवन में नर्की विवस्था लेकर गया रहा है अर्थात निगेटिविटि से परिपूर बातावड बना देता है और आपका अपना आस्तितु ही खत्रे में डाल देता है आपकी निज्टा और आपका जो एक इंडिविजल फॉर्म है वो जैसे भी लोग आ सकते हैं जो अकरड आपके हिरदे को प्रसंदता से भर सकते हैं आनंद की भरसा आपर कर सकते हैं बस पहंचानने की देरी है कि ऐसे कितने लोग आपके पास हैं जैसे ही उनका सामिप पे आपको प्राप्त होता है अकरड प्रसंदता आनंद मस्ति ग्यान और जितनी भी रचनात्मक्ता, सरजनात्मक्ता और सरजनशीलता, सहित सकारात्मक्ता के भाव हो सकते हैं, बेस सब आपके बातरण में स्वतहा इस्पूरित हो जाते हैं, तो मित्रों ऐसे लोगों पर आज चिंतन कीजिए और एक लिस्ट बनाईए और देखिए कि यहाँ प्रसंदता, आनंद और मस्ती का आधार हो सकते हैं, बशर्ते उनकी वन्याद सकारात्मक्ता पर अटूट और द्रण विश्वास जैसे महान मूलियों के आधार पर हुई हो, तब वे आपको चीजे आसानी से प्राप्त हो सकती हैं, और कभी-कभी जब आपको लगता है कि अमुक्विक्ति मेरी जीवन को नरक बना रहा है, तो इस पर यहीं विचार रखिए, उसकी गहन समिक्षा करने से कई बार आपको अपने भीतर में सुधार करने के अवसर भी प्राप्त हो सकते हैं, तो टोटल निगिटिविटी या अपनी आलोचना या ऐसी किसी भी प्रत करिया कुछ इसे सुनकर आप बहुत जल्द इरिटेट फिल करते हैं, बहुत इविडेट उस पर रिस्पॉंस मत कीजिए, कुछ समय लीजिए और उस पर चिंतन कीजिए, और चिंतन के उपरांत ही उस पर अपनी एक सटीक समिक्षा करने के बाद ही रिस्पॉंसिव एक्ट अधर आपकी हैपिनेस का वी रिजन बन सकते हैं, तो ये दोनों परसतिया आपके आसपास निरंतर चलती हैं, इनके लिए कोई फार्मूला ऐसा नहीं है, जिसके आधार पर एक ही बार में आप आकलन कर पाएंगे, बल्कि ये आकलन शान्त मन से और इस्थिर बुद्धी से ही किय जा सकता हैं, इसलिए इस सूत्र पर भी काम कीजिए और जीवन की सियात्रा का आनंद लेते चलिए, मित्रों जीवन एक कंडिशन के साथ कभी नहीं जीजिए सकता और एक रूप में जीवन होता भी नहीं है, आपको पता है कि प्रकरति में कितने अनंत, रंग, प्रकार सब भरे हुए हैं, इसी प्रकार से हमारा जीवन सदा इसी गती से चलता है, तो इसी गती के साथ, महागती के साथ, मिलने के कुछ प्रयास करते हैं, और आनंद भरे जीवन की सवगात, इशर हम सब को परदान करें, इसी कामना के साथ, आप सब को पुनहा नमस्कार, बन्ने बाइब